हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं Tech Guide. दोस्तों ये है आईपैड का सेवन जनरेशन जो कि तीस हज़ार की कीमत में आपको मिलता है। मैंने इसे मार्च 2020 में खरीदा था, अभी अगस्त 2020 चल रहा है, लगभग पाँच महीने हो चुके हैं इसका इस्तेमाल करके और लॉकडाउन में यार बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने इसका यूज़ किया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसका फुल ऑन रिव्यू बताऊंगा, इसके प्रोज एंड कॉन्स हर एक चीज़ बताऊंगा, क्योंकि अगर आप एक स्टूडेंट हो तो ये चीज़ आपके लिए अच्छा है या फिर नहीं ये भी आपको बता दूंगा। गेमिंग करनी है तो आप इसके साथ जा सकते हैं या फिर नहीं, या फिर इवन अगर आप एडिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना बड़ा मशीन खरीदना चाहते हैं, क्योंकि यार तीस हज़ार सच में एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है, तो क्या आपको इसको खरीदना चाहिए या फिर नहीं, हर एक चीज़ न्यूट्रल तरीके से आपको बताऊंगा। यहाँ पर ऐसा नहीं यार कि मुझे एप्पल वालों ने पैसा दिया है, आप न्यूट्रल तरीके से इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि यार मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा, यह है सिक्स जनरेशन वाला आईपैड, ये मेरी दीदी इस्तेमाल करती है, लगभग एक साल हो चुका है इसका। तो इसके बारे में हम कभी और आपको बताएंगे, क्योंकि ये लेटेस्ट मॉडल है, तो मैंने सोचा आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताते हैं। तो देखो यार, सबसे पहले हम बात करेंगे इस डिवाइस को कौन खरीदता है। ज़्यादातर लोग जो स्टडीज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से खरीदना चाहते हैं एक पर्टिकुलर टैबलेट जहां पर लिखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा गैजेट होता है। खासकर हम भी जब यूट्यूब के वीडियोस बनाते हैं, स्क्रिप्टिंग करते हैं, तो इसका इस्तेमाल करते हैं। मैं थोड़ा सा एक चीज़ गलत कर दिया, क्योंकि मुझे ये चीज़ अपने कॉलेज डेज में खरीदना चाहिए था, ताकि मेरे जितने भी नोट्स थे, क्योंकि मैं अलग-अलग कोचिंग में कुछ-कुछ पढ़ाई करता था, तो उसके नोट्स अभी भी मेरे पास यहाँ पर होते, तो बुक्स ये सब कैरी करने वाला जो इशू होता है वो चीज़ हट जाता। ऑनलाइन क्लासेस ये सब अगर आप करना चाहते हैं तो अगेन आप यहाँ पर से वीडियो भी देख सकते हैं, नोट्स भी बना सकते हैं, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा हैंडी हो जाता है। तो स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए बहुत कमाल का गैजेट है। और बैटरी के बारे में भी हम आपको बताएंगे, क्योंकि कई लोग ऐसे होंगे जो कि कोचिंग जाते हैं सुबह और लगभग शाम में आते हैं, तो उनके लिए बैटरी बैकअप भी इंपॉर्टेंट होता है, उसके बारे में बात करेंगे। वैसे दोस्तों एक चीज मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आईपैड का कंपेरिजन मैं सोच रहा हूँ लैपटॉप और स्मार्टफोन दोनों के साथ करके एक ही वीडियो में आपको बताऊं, ये चीज कैसा आपको लगेगा, क्योंकि लॉकडाउन में काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनको सच में जरूरत है, तो मैं सोच रहा हूं कि एक ऑनेस्ट ओपिनियन आपके साथ शेयर करूं। अगर आप इंटरेस्टेड हो गए तो कमेंट कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। वैसे ये जो डिवाइस आप देख रहे हैं ये है इसका पेंसिल, लेकिन यार प्रॉब्लम ये है ना कि आपको ये डिवाइस अलग से खरीदना होगा और इस पेंसिल को अलग से खरीदना होगा, जो कि लगभग साढ़े आठ हजार के आसपास की कीमत में मिलता है। तो यही एक पॉइंट है दोस्तों, क्योंकि अगर आप इसको खरीदते हैं और पेंसिल नहीं खरीदोगे तो लिखने वाला जो एक्सपीरियंस है वो चीज़ आपको अच्छा वाला नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ है जिसका आप ध्यान रखिएगा, इसको भी आप अलग से खरीद सकते हैं। वैसे घबराओ मत, सारे के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, अगर आप इंटरेस्टेड है तो जाके चेकआउट कर लीजिएगा। अब डायरेक्टली बात करते हैं दोस्तों बैटरी बैकअप के बारे में, क्योंकि ये भी एक पॉइंट है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप गए कॉलेज या फिर आप गए स्कूल या फिर अगर आप गए कोचिंग और वहां पर बैटरी डाउन हो गया, तब तो यार बैंड बज जाएगा। तो उस केस में अगर आप इसको फुल चार्ज करते हैं तो यहाँ पर अगर मैं बैकअप की बात करता हूँ तो एक दिन का बैकअप आप बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। खासकर अभी भी पाँच महीना हो चुका है और जैसे मैंने आपको बताया यह है सिक्स जनरेशन वाला, तो इसको भी मेरी दीदी इस्तेमाल करती है, कॉलेज जाती है तो बोलती है यार कि सुबह से इस्तेमाल करते करते शाम तक में भी बैटरी डाउन नहीं होता है। लेकिन हाँ, चार्जिंग की जहां तक बात आती है तो 8000 एम एच से ज़्यादा इसका बैटरी है, तो आप समझ सकते हैं कि फ़ोन का मतलब जो बैटरी होता है वो 4000 एम एच होता है, तो यहाँ पर लगभग 8000 है। तो डबल चार्ज करने में टाइम लगता है क्योंकि नॉर्मल चार्जर आपको देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। तो यहाँ पर अगर आप इसको चार्ज करना चाहोगे तो लगभग चार घंटे प्लस का ही टाइम लगता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। लेकिन एक बार चार्ज कर लो, आराम से यूज़ कर सकते हो दिन भर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और अगर आप वीडियो लेक्चर ये सब देखते हैं तो अगर आप ईयरफोन का इस्तेमाल करोगे तो दिन भर का बैकअप मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर आप इसके स्पीकर से आवाज़ सुनोगे तो फिर वहां पर बैटरी कंजम्पशन बढ़ जाएगी, तो बैकअप रिड्यूस हो जाएगा। और गेमिंग अगर आप करते हैं जैसे कि पबजी, यहाँ पर मैंने इंस्टॉल किया, बहुत मजा आता है यार पबजी गेम खेलने में। तो पबजी गेम अगर मैं इस पर ओपन करके प्ले करता हूँ तो अगेन बैटरी कंजम्पशन ज़्यादा हो जाता है, तो ये भी ध्यान रखने वाली बात है जो कि आप समझ सकते हैं। बाकी प्रोसेसर के बारे में अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको ए टेन फ्यूजन चिपसेट देखने को मिल जाता है जो कि सोलह नैनोमीटर पे आधारित है। अब देखो यार, प्रोसेसर की बात करते हैं तो एप्पल के हिसाब से देखा जाए तो बहुत अच्छा है, बट अगर मैं आपको फ्रैंकली बताऊं तो ये जो प्रोसेसर है ये पुराना हो चुका है दो तीन साल के लगभग। तो यहाँ पर वही चीज़ है कि थोड़ा सा पुराना प्रोसेसर है, नैनोमीटर के हिसाब से देखा जाए सोलह नैनोमीटर है, तो उसकी वजह से जो हीटिंग इश्यूज है वो यहाँ पर आपको थोड़ा सा देखने को मिलेगा अगर आप गेमिंग करते हैं। बट अगर आप वीडियोस देखते हैं, अगर आप नोट राइटिंग करते हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं आता है, जो कि मेरे यूजर्स के हिसाब से है। लेकिन हाँ, गेमिंग अगर आप करोगे तो उस केस में हीटिंग आता है, जो कि आप समझ सकते हैं, क्योंकि जो चिपसेट है जैसे कि आप आज के डेट में देखते हैं एट नैनोमीटर, टेन नैनोमीटर, तो वहां पर ये चीज नहीं है, सिक्सटीन एन एम पे है, तो इस वजह से थोड़ी सी हीटिंग इश्यूज आएगी। लेकिन परफॉर्मेंस की बात आती है यार, तो इस मामले में मतलब आप इस लेवल के यहाँ पर जितने भी स्मार्टफोन भी मिलते हैं तीस हजार के अंदर, उससे भी अगर आप इसको कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा मिलता है। अगर आप पबजी गेम खेलते हैं तो क्लियरली आप देख सकते हैं सेटिंग्स, इसी से आपको अंदाजा लग जाएगा। और फ्रेम ड्रॉप्स ये सब तो यार बिल्कुल नहीं होता, इतना अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलता है पबजी गेम खेलने के अंदर, जो कि आप समझ सकते हैं। और ये चीज़ मैं क्यों बोल रहा हूँ, मैं ऐसा नहीं है कि आपको बोल रहा हूँ कि गेम खेलो इसको खरीद करके, बट फिर भी काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनको यार गेमिंग भी करनी होती है और उनके पास एक नॉर्मल स्मार्टफोन होता है, वो सोचते हैं कि स्मार्टफोन में पैसे लगा दें और नॉर्मल सा टैबलेट खरीद ले। लेकिन अगर आप यहाँ पर ऑपोजिट करते हैं और गेमिंग करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत कमाल का एक्सपीरियंस मिलेगा। तो परफॉर्मेंस के हिसाब से दोस्तों कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको iPad OS 13 प्लस देखने को मिल रहा है, 14 का भी सपोर्ट आएगा। और 14 में इतने बवाल फीचर्स हैं जो कि मतलब एक तरीके से देखा जाए अगर आप राइटिंग करते हैं और उसको चाहते हैं कॉपी करना, आपके हैंड रिटन नोट्स को डायरेक्टली टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई भी आप शेप ये सब ड्रॉ करते हैं तो उसको डायरेक्टली आप देख सकते हैं काफी अच्छे प्रिसाइज तरीके से ये ड्रॉ कर देता है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप एक स्टूडेंट है, बहुत सारे अगर आपको नोट्स बनाने होते हैं तो आप एक तरफ गूगल कर सकते हैं, एक तरफ नोट स्टार्ट करके लिख सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, बहुत सारे अलग-अलग इमेज को एम्बेड कर सकते हैं, वीडियोस को एम्बेड कर सकते हैं और एक कमाल का नोट्स आपका तैयार होकर के आ जाएगा, जो कि डिजिटल फॉर्मेट में है। आप उसे चाहो तो शेयर कर सकते हैं, बाद में कभी भी पढ़ सकते हैं, उस पर हाईलाइट वाईलाइट बना सकते हैं। तो इसका जो एआई का इंप्लीमेंटेशन है ना बहुत तगड़ा है और इस प्राइस सेगमेंट में जितने भी टैबलेट ये सब आपको देखने को मिलेंगे कोई भी कंपीट नहीं कर सकता इसके सॉफ्टवेयर के साथ। क्योंकि यार यहाँ पर जब मैंने इसको सिक्स जनरेशन से कंपेयर किया था, आज भी इस पर बहुत कमाल के अपडेट्स आते रहते हैं, जो कि लगभग दो तीन साल पुराना हो गया, जो कि आप समझ सकते हैं। और अपडेट के मामले में यार आईपैड का कोई कंपेरिजन नहीं है अगर आप एंड्रॉइड टैबलेट से उसे कंपेयर करते हैं। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इसके स्क्रीन के बारे में, जो कि I think सबसे ज्यादा इसका हाईलाइटेड फीचर है इसका स्क्रीन, जो कि मैंने जितने भी वीडियोस देखा कंपैरिजन वीडियो, उस पर बस केवल बोल के निकल गया यार, मतलब हद है। खैर जो भी है, हम अपने वीडियोस पे जेन्युइन तरीके से आपको बताते हैं। तो देखो यार यहाँ पर आपको 10.2 इंचेस का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि रेटिना डिस्प्ले है। और जो यहाँ पर आपको ब्राइटनेस लेवल देखने को मिलती है वो है यहाँ पर 500 निट्स का। साथ ही साथ जो पीपीआई है वो है यहाँ पर 264 और रेजोल्यूशन भी आप देख सकते हैं। तो ये सारी जो फीचर आपको डिस्प्ले के अंदर दिया गया है, इसकी वजह से मैं आपको डायरेक्टली एक्सप्लेन करके बताता हूँ कि इतना बड़ा जो आपको स्क्रीन दिया गया उसमें पीपीआई बहुत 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 ज्यादा अच्छा है। तो इसकी वजह से जो क्रिस्पनेस है, जो क्वालिटी में आपको इन्हेंसमेंट देखने को मिलेगी वो बहुत तगड़ी देखने को मिलती है। क्योंकि मैंने इसको जब सैमसंग से कंपेयर किया था तो वहां पर ये चीज मुझे साफ-साफ दिख रहा था, जो कि मैंने आपको वीडियो में भी बताया था। बाकी दोस्तों अगर बात करते हैं इसके ब्राइटनेस के बारे में, वो भी बहुत अच्छा है और यहाँ पर आप आराम से लिख सकते हैं। लेकिन एक कमी है जो कि आपको इसमें खरीदने में देखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो आपको डिस्प्ले डायरेक्टली मिलता है और जो ऊपर से प्रोटेक्शन दिया गया है उस पर थोड़ा सा गैप है, तो उसकी वजह से थोड़ा सा आपको फील हो सकता है कि आप ग्लास के ऊपर लिख रहे हैं। लेकिन मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूं जो कि प्रैक्टिकली बता रहा हूं, ठीक है। अगर आप कोई भी स्मार्टफोन खरीदते हैं उस पर भी आप टेम्पर्ड ग्लास लगाते हैं, या फिर अगर आप कोई भी आईपैड खरीदोगे या फिर कोई भी टैबलेट खरीदोगे तो उस पर भी टेम्पर्ड ग्लास लगाओगे, जो कि मैंने पर्सनली लगा के भी रखा है, इस वाले में भी लगाया है, इस वाले में भी लगाया है। तो यहाँ पर दोस्तों गैप तो बढ़ ही जाता है, तो आप खुद समझ सकते हो उस गैप पे अगर आप अच्छे से लिख सकते हैं तो दिक्कत नहीं होगी और यूज टू आप हो जाओगे। लेकिन हाँ, ये चीज है जिसकी वजह से थोड़ा सा जो डायरेक्ट लिखने का एक्सपीरियंस होता है, जैसे कि आप पेज वेज पे लिखते हो ना, वो चीज यहाँ पर देखने को थोड़ा सा कमी लगेगा, लेकिन धीरे धीरे यूज टू हो जाओगे, जो कि दिक्कत क्रिएट नहीं करेगा। बाकी दोस्तों एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो डिस्प्ले का आपको एस्पेक्ट रेशियो मिलता है वो फोर इस टू थ्री वाला है, यानी कि थोड़ा सा पेपर वाला फील आपको आएगा, जो कि I think studies के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा अच्छा लगता है। लेकिन अगर आप इसके अंदर यूट्यूब ये सब देखोगे तो ऊपर की तरफ से आपको बार्स देखने को मिलते हैं, जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो अगर मल्टीमीडिया के हिसाब से देखा जाए तो ये थोड़ा सा एक्सपीरियंस को खराब करता है, लेकिन ओवरऑल जो क्वालिटी है वो आपको अच्छी देखने को मिलती है। और अगर आप स्टडीज के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं तो ये चीज आपको बिल्कुल दिक्कत क्रिएट नहीं करेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको डेडिकेटेड टच आईडी देखने को मिलता है, जैसे कि आपका स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट होता है उसी तरीके से यहाँ पर है और उसी की मदद से दोस्तों आप चाहो तो इसे ओपन भी कर सकते हैं और नोट्स में लॉक भी लगा सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से अगेन काफी कमाल का फीचर आपको देखने को मिल जाता है। यहीं पर दोस्तों अगर कैमरास की बात करते हैं तो पीछे की तरफ आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और फ्रंट की तरफ 1.2 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। अब डायरेक्टली मैं अगर आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊं तो कैमरा बिलो एवरेज है, मतलब इतना आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि नॉर्मल जो आपका स्मार्टफोन मिलता है 10,000 के अंदर उससे भी थोड़ा सा इसका डाउन साइड रहने वाला है कैमरा, खासकर फ्रंट वाला, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो ऐसा नहीं है कि आप इसको खरीद लिए सोचोगे मस्त मस्त क्वालिटी के पिक्चर्स निकलने वाले हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, वीडियो कॉल ये सब करने के दौरान आपको दिक्कत नहीं होगी। और डुअल माइक्रोफोन आपको देखने को मिलता है जो कि यहाँ पर है और एक यहाँ पर होल आपको देखने को मिल रहा है, तो आपको यहाँ पर से भी दिक्कत नहीं होने वाली है। बहुत ही कमाल के आपके ऑडियो सामने वाले को रिसीव होंगे, लेकिन वही है कि वीडियो की क्वालिटी थोड़ी सी एवरेज रहने वाली है क्योंकि फ्रंट में आपको 1.2 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। यहीं पर दोस्तों अगर स्पीकर्स की बात करते हैं तो आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है, जिसकी वजह से अगर आप वीडियोज ये सब देखते हैं तो काफी अच्छा एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। लेकिन ये एक तरफ आपको दिया गया है और सैमसंग में मैंने देखा था कि वहां पर आपको इस तरफ और इस तरफ दिया गया था, तो उसकी वजह से थोड़ा सा थ्री डी साउंड आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर है ना कि एक साइड है तो थोड़ा सा साउंड मतलब एक साइड से आता है, वही बात है। लेकिन ओवरऑल साउंड की क्वालिटी बहुत ज़्यादा क्रिस्प है, इस मामले में आपको लाउडनेस में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं इसके डायरेक्टली कुछ नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। तो मुझे दो सबसे ज़्यादा नेगेटिव लगता है इस चीज़ को यूज़ करने के बाद। पहला तो ये है कि अगर आप इस पे बहुत सारे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हैं तो मेजॉरिटी ऑफ सॉफ्टवेयर तो आपको फ्री में मिलेंगे, लेकिन काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जिसके लिए आपको मंथली या ईयरली पैसे देने पड़ते हैं एप्पल के स्टोर के अंदर। तो ये चीज़ है दोस्तों जिसको आपको ध्यान रखना है। जैसे कि एंड्रॉइड के अंदर आप बहुत सारे app free of cost download कर सकते हैं, उनके क्रैक्स भी आपको मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये चीज़ थोड़ी सी दिक्कत क्रिएट करती है। तो ये एक पॉइंट है जिसका आपको ध्यान रखना है। और दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको लाइटनिंग पोर्ट देखने को मिलता है। तो लाइटनिंग पोर्ट की वजह से दोस्तों इसके जितने भी एसेसरीज आते हैं, जैसे कि यूएसबी डोंगल हो गया या फिर कनेक्टर हो गया या फिर जितने भी चीज़ आते हैं, सारे चीज़ बहुत महंगे होते हैं। तो ये भी एक चीज़ है जिसका ध्यान रखना है। हालांकि चलो यहाँ पर आपको एटलीस्ट 3.5 mm जैक दिया गया है, तो अगर आप वीडियोस ये सब देखते हैं तो दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन हाँ, अगर आपको यहाँ पर से कुछ चीज़ उठा करके शेयर करना है और डायरेक्टली यहाँ पर आप चाहो तो ओटीजी वाला जो यूज़ करते हो नॉर्मल स्मार्टफोन के अंदर, वो चीज़ खरीदने के लिए आपको लगभग 2000 से ज़्यादा देना पड़ेगा बत्तीस जीबी के लिए। तो ये चीज़ है दोस्तों कि अगर आप ये आईपैड खरीद रहे हैं खासकर सिक्स या सेवन जनरेशन, जहां पर आपको लाइटनिंग पोर्ट देखने को मिलता है, जो कि पुराने एप्पल वाले सारे चीज़ यही यूज़ करते थे, और टाइप सी वाला जो बहुत महंगा होता है उसी में डालते हैं, तो ये चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना है। तो कनेक्टिविटी एंड शेयरिंग, मतलब अगर आप इससे चाहो शेयर करना तो वो एक बहुत दिक्कत क्रिएट करता है। ब्लूटूथ से आप नहीं कर सकते शेयर, आपको ऑनलाइन ड्राइव पे डाल करके शेयर करना होगा। तो ये सारी चीज़ है जिसका ध्यान रखना है। अब यहाँ पर काफ़ी लोग बोलते हैं यार कि बत्तीस जीबी खरीदूँ या फिर एक सौ अट्ठाईस जीबी।
तो डायरेक्टली मैं मुद्दे पे आता हूँ। देखो मैं खुद पर्सनली बत्तीस जीबी इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि मुझे नोट्स बनाने होते हैं, ऑनलाइन मल्टीमीडिया ये सब यूज़ करता हूँ, थोड़े मोड़े गेम्स खेलता हूँ और साथ ही साथ बहुत सारे चीज़ जो भी स्टोर करने होते हैं वो तो मेरे एप्पल के जो क्लाउड वाले स्टोरेज है वहाँ पर रहते हैं, या फिर जो मेरा वन ड्राइव है वहाँ पर रहता है, या फिर जो गूगल का ड्राइव है उस पर रहता है। ज़्यादातर चीज़ मैं ऑनलाइन रखता हूँ ऑफलाइन के बजाय। तो उस केस में मेरे और मेरे जैसे जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे, अगर ऐसा आपके साथ है तो दिक्कत बिल्कुल नहीं आने वाली है। बत्तीस जीबी वाला भी आप चाहो तो खरीद सकते हैं क्योंकि ये तीस हज़ार के आसपास मिलता है और एक सौ अट्ठाईस जीबी के लिए आपको लगभग आठ नौ हज़ार रुपया ज़्यादा देने पड़ेंगे। तो वो चीज़ है कि अगर आपको बहुत सारा चीज़ ऑफलाइन डाउनलोड करके रखना है, वीडियोस डाउनलोड करके रखना है, तो उस केस में एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला आप खरीद सकते हैं। बट अगर आप अपने पैसे बचाना चाहते हैं, ज़्यादातर चीज़ ऑनलाइन रखना चाहते हैं, नोट्स वोट्स के लिए केवल खरीद रहे हो, तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, जो कि लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ। और जहां तक रही बात दोस्तों यहाँ पर स्टोरेज बढ़ाने के ऑप्शन के बारे में, तो ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो या तो आप बत्तीस जीबी खरीदो या एक सौ अट्ठाईस जीबी खरीदो, तो वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा आपको, तो ध्यान रखना। लेकिन अगर आप चाहते हैं बाद में एक्सपेंड करना तो आप आई एक्सपेंड ये सब खरीद सकते हैं, जो कि अगेन यहाँ पर लाइटनिंग पोर्ट के साथ आएगा, जिसे आप चाहो तो डोंगल से कनेक्ट करके अपने पीसी ये सब में फाइल वाइल ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन वही चीज़ है कि बत्तीस जीबी या चौंसठ जीबी वाला वेरिएंट का प्राइस लगभग दो हज़ार ढाई हज़ार ये सब होता है। लेकिन अगर आप इसे एंड्रॉइड से कंपेयर करते हैं तो अराउंड सात सौ आठ सौ में मिल जाता है। तो वही चीज़ हो जाता है कि एप्पल का जो ये वाला पर्टिकुलर डिवाइस है उसका जो भी आप एसेसरीज खरीदने जाओगे महंगा रहता है, जो कि आप समझ सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर अगर बात करते हैं कि एक जो सिम वाला लगता है, एक वाईफाई वाला वेरिएंट आता है, तो मैं पर्सनली वाईफाई वेरिएंट यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे पास ब्रॉडबैंड है, मेरे पास वाईफाई है, इसके अलावा मेरा स्मार्टफोन है, उसका हॉटस्पॉट को मैं यहाँ पर यूज़ करके वाईफाई बना करके इस्तेमाल करता हूँ, तो दिक्कत नहीं आती है। और खासकर इसमें फ़ोन वोन पे बात तो करेंगे नहीं इतने बड़े डिवाइस को लेकर के, तो आप समझ सकते हैं। तो उस केस में वाईफाई मोर देन एनफ है। लेकिन हाँ, अगर आपके पास पहले से कोई फ़ोन है ही नहीं तो वाईफाई कैसे बनाओगे, जो कि आप समझ सकते हैं। तो उस केस में आप सिम वाला खरीद लेना और उसके अंदर रिचार्ज ये सब करा करके आप इस पर इंटरनेट यूज़ कर सकते हैं। बट मेरे हिसाब से जो लोग के पास भी फ़ोन होगा वो वाईफाई वाला वेरिएंट खरीदो, मोर देन एनफ हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एडिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डिवाइस कैसा रहने वाला है। तो जो आपको ए टेन का फ्यूजन चिपसेट देखने को मिल रहा है वो बहुत दमदार है। फोर के लेवल तक के एडिटिंग आप मक्खन की तरह कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको free of cost I movie भी देखने को मिलता है, जो कि आई थिंक अगेन एक प्लस पॉइंट रहने वाला है। अगर आप एडिटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डिवाइस खरीदते हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं होगा। बस वही है कि थोड़ा सा डेटा वेटा ट्रांसफर करने में दिक्कत आ सकती है, जो कि आप समझ सकते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेनेशन दे दिया। बाकी दोस्तों अगर बात कर लेते हैं फाइनली ये डिवाइस कैसा है, रिकमेंड करने लायक है या फिर नहीं, और फाइनली इसको खरीदना चाहिए या फिर नहीं। तो देखो यार, अगर आपको बहुत कमाल के अपडेट्स चाहिए, अगर आप तीन चार साल तक इस्तेमाल करना चाहते हैं, बैटरी बैकअप आपको दमदार चाहिए, परफॉर्मेंस आपको कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए, तो I think this is the best option available. Display भी इसका बहुत तगड़ा है और यहाँ पर जो साउंड की क्वालिटी है वो भी अच्छी आपको मिलती है। किस मामले में ये पीछे रहने वाला है, तो यहाँ पर कैमरा थोड़ा सा एवरेज है। इसके अलावा यहाँ पर जो कनेक्टिविटी वाला ऑप्शन है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि टाइप सी का पोर्ट यहाँ पर नहीं दिया गया है, तो जो लाइटनिंग वाला पिन होता है उसके जो भी एसेसरीज आते हैं वो महंगे होते हैं, तो वो चीज़ है जिसका आपको ध्यान रखना है।
और ये चीज़ जो आप देख पा रहे हैं ये पेंसिल, क्योंकि स्टूडेंट के लिए पेंसिल होना बहुत ज़रूरी है, तो इसके लिए अगेन आपको थोड़े पैसे लगाने होंगे। तो ये तीन चीज़ है दोस्तों जिसको आपको ध्यान रखना है। बाकी आई थिंक अगर आप बहुत अच्छे अंतराल तक, मतलब दो तीन चार साल तक यूज़ करना चाहते हैं तो आप आराम से चले जाओ इसके साथ, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। यहाँ पर अपडेट्स हो गया, सिक्योरिटी हो गया, प्राइवेसी हो गया, हर एक चीज़ आपको दमदार देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों फाइनली मेरा रिव्यू हो जाता है खत्म। पाँच महीने के इस्तेमाल के बाद मैंने आपको सारा चीज़ बता दिया, हर एक प्रोज एंड कॉन्स बता दिया। अगर आपको ये डिवाइस खरीदना होगा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखे हैं, आप चाहो तो जाकर के परचेस कर सकते हैं। और ये जो पेंसिल है इसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं आपको बोलूंगा कि आप जाओ सैमसंग वाला भी कंपेरिजन एक बार देख लो वीडियो, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगेन मैं दे रखा हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड है तो जाकर के देख सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरा सोशल हैंडल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.